हेलो फ्रेंट्स ड्रीम में जीवित को सुम्याब का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंट्स जो ये थाइरड की जो बीमारी है बड़े और छोटों में सभी में बहुत जादा फैल रही है इसमें कोई भी एज का इफेक्ट ने है कि एज ये के दोरान होता है ये कभी भी बच्चों में भी होने लगा है बड़ों फ्रेंट्स सबसे पहले हम करेंगे ओम का चाप अभी ओमखा चाप करने के बाद में हमें करना है उज्जैन आसन जो है थाइरड के लिए बहुत ही अच्छा होता है आप इसे अगर लगातार करेंगे पांच मिनटा आप इसको लगातार करिएगा सास लेएगा छोड़िएगा और गर्दन को इस तरह से और इस तरह से हमें जो है उपर को सास खीचते हुए इस तरह से आवाज निकालना है तो अभी मैं बताने वाली हूं कि इस तरह से हमें इसको करना है तो इस तरह से हमें करना है हमसे कम हमें इसको तस सेकिन तक करना है अब ये हैं सिंहासन फ्रेंस सिंहासन भी बहुत थी फाइदे मंद होता है तो हमें सास लेन की छोड़ना है और हमें इस तरह से जैसे सिंह की धाड़ होती है ऐसे जीव निकालनी है उसके बाद में हमें सिंह की जैसे आवाज निकलती है इस तरह से हमें आवाज को निकालना है अगर आप ज्यादा भी कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है तो कम से कम और फाइव बार तो जरूर ही करें और फ्रेंस यह अभी यह तीसरा असन है यह हतेली है हतेली की बीच में जो इधर यह अंगुठा है अंगुठे की बीच से इस तरह से हमें इसको लेना है या से और इसको ऐसे दबाते हुए अगर जो भी मैं आसन बतार हुए आप इनको रेगुलर करेंगे तो आपको थाइरेड में भी बहुत ही जादा फायदा मिलने वाला दोनों हातों से हमें इस तरह सीही करना है इसको लगातार दबाते हुए अच्छे सीच को दबाना है बहुत अच्छे तरीके सीच को दबाना है इस तरह से हमें दबाना है कि इसमें थोड़ा पेन भी होने लगता है अगर आप मेरे चैनल बार आएं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेजएगा तो मैं अच्छे अच्छी वीडियो आपके लिए योगा की वीडियो को लेके आऊंगी तो फ्रेंट्स एक आसन वो मैं आपको बताने वाली हूँ यह है पैर पैर के अंठा जो होता है यहाँ पे यह वाला जो जोइंट होता है इसको हमें इस तरह से अंगली और अंगुटे की बीच में करके इस तरह से इसको दबाना है इसको भी हमें लगातार दबाना है तो फ्रेंस ये जो मैं दो तिन आसन और ये बताई हैं ये आप कभी भी इनको बैट कर कर सकते हैं किसी भी टाइम बैट कर कर सकते हैं आपको ये नहीं है कि मुझे खाना खाना है या मैंने खाना खाच चुका है तो इसको आप कभी भी कर सकते हैं आप खाली समय में कभी भी कर सकते हैं इसको तो इसको कम से कम फाइब बार करें सब यासन जो है मैंने बता हैं कि आपको फाइब फाइब बार करने हैं अगर आपको टाइम है तो आप 5 से जाता भी कर सकते हैं, जितना आप ज़्यादा करेंगे उतने ज़्यादा आपको फायता मिलने बाला है, तो देख रहे हैं, मैं दोबारा फिर बता रही हूं, इस तरह से, यहां से उठाने नहीं है, इसको यहां से लेकि इसको दबाते तो और भी में ठायर के लिए और भी आसन योगा वगर आप भी अक्सरसाइज बगर आपके लिए लेख्याओंगी अभी में पांच-छे अक्सरसाइज में आपको बताई हैं तो आप इनसे ही आपको बहुत ज्यादा मिले वाला है अगर आप नहीं लगतार करें एक आसन यह ह हम स्टोक के लिए अगर एक सेकंड और आपको खुर्यत खराब है या पो बिए मारत सी काहटे थेरी दिए एक सेकंड के अंदर आप सास लेंगे और प्लूस को स्टब न है कि एक सेकिंद के अंदर आप स्टोक करें अगर आपको आपसे ज्यादा नहीं हो रहा है आपकी थोड़ा सा तवियत ठीक नहीं है तो आप उसको अरहां प्राम से भी कर सकते हैं आपको इससे बहुत पूरी बोड़ी में फायदा मिलने वाला है जो हमारे अंदर का हम कई पर ऐसा होता है कोई उल्टा सीदा खा लेते हैं जो उससे भी होती जाएदा इससे अक्सरसाइज से बहुत जाएदा हमें को फायदा मिलेगा आप इसको इस तरह से लागाता करेंगे एक इस तरह से हैं दो सेकिन्ड के लिए पर सास लेंगे दो सेकिन्ड के लिए सास को रोक की उसको नाक के थो छोड़ेंगे तो ये भी हमें प्रांच मुन तक करना है जो भी मैंने आसन बताए है ये थायरेट के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं तो फ्रेंस हमारे जो आसन हैं करें हो चुके हैं अभी हमें करना है भ्राम्री तो सभी आसन करने के बाद में हमें भ्राम्री बहुत ही जरूरी है करना तो फ्रेंस भ्याम भी करते समय आप एक मातर बिंदू पर ध्यान रखें या आप ओम का जाब भी कर सकते हैं ओम भुर्वा कर सकते हैं आपके मन को अंदर से बहुत ही अच्छा लगेगा तो हम इसको तीन बार कर सकते हैं या इसको पांच बार भी कर सकते हैं अब करेंगे ओम का जाब तो फ्रेंस सास लेके ओम का जाब हमें करना है तो ओम करते बार ओम म म जब तक ओम ऑम आ जाए उसके बाद हमें होड बन कर लेने हैं यह तो इस्यक्तений लेका आप करना इसमेवाइब चाप हो चुका है और अभी हम उपर हाथ करेंगी और हतेलियों अच्छे से हतेलियों को जब तक गरम न और जाए इस तरह से मस लेंगे अगर कहीं भी आपको पेन है तो आप भी लगा सकते हैं भूदी से भाइदर भी मिलता है बहुत अच्छा होता है तो इस तो इसको दो तीन बार इस तरह से करें तो फ्रेंस अमर उंचाप हो चुका है उमारी अक्सरसाइज से भी हो चुकी है और आपको मेरी थायरेड से एक्सरसाइज क्या इसी लग ने फ्रेंस तो आप ज़रूर बताईएगा तो फ्रेंस हमारी अक्सरसाइज हो चुकी है और हमने इधर ग्लास पानी में जो है धनिया विगो के रख दिया था साथा गंटे के लिए अब इसको उबाल दिया है तो तब तक हमें उबालना है जब तक यह आधा ना राज जाए तो आधा राज चुका है अरब च्छान लेते हैं इसको और गुन-गुना होने के बाद में इसको पीलेंगे तो मेरे फ्रेंस अगर आपको वीडियो अच्छ करिएगा थैंक्स पूरोचिन